Hello and welcome all to the class of success capsule. जैसे कि आप लोग जानते हैं कि एनटीपीसी का टेंटेटिव डेट आ चुका है दिसंबर 15 ऑनवर्ड्स। हम लोग उस पर current affairs और जनरल अवेयरनेस की सीरीज़ डिस्कस कर रहे हैं। प्रीवियस क्लासेस का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग वहाँ से चेक कर सकते हैं। सो, बिना टाइम वेस्ट किए हुए let's begin our class. Which of the following country was in news for testing its official digital currency in 2020? तो इसका करेक्ट आंसर है चाइना। चाइना ने अपनी कुछ सिटीज़ में डिजिटल करेंसी को लॉन्च किया था, जब पहले फेसबुक न्यूज़ में था क्योंकि उसने करेंसी लॉन्च की थी लिब्रा। तो उसके बाद चाइना ने भी एक्सपेरिमेंट किया है और उन्होंने अपनी करेंसी का नाम रखा है DCEP। So moving on to next question, which of the following country was stop being member of European Union from thirty first January 2020? तो इसका आंसर है यूके। थर्टी फर्स्ट जनवरी 2020 के बाद यूके यूरोपियन यूनियन का मेंबर नहीं रहा। आप लोगों ने टर्म भी सुनी होगी ब्रेग्जिट, जिसका मतलब ही यही था कि UK leaving the EU. So moving on to next question, operation operation vanilla जो है वो किस कंट्री के साथ एसोसिएटेड है? तो सबसे पहले ऑपरेशन वनीला जो है वो क्या है, वो इंडियन नेवी का ऑपरेशन था जो उन्होंने मेडागास्कर में लॉन्च किया था, क्योंकि वहाँ पे एक साइक्लोन आया था, वहाँ पे साइक्लोन आया था इंडिया ने, तो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस और डिजास्टर रिलीफ के लिए ऑपरेशन वनीला लॉन्च किया गया था। Which of the following Indian cyclist won the men's keirin individual event at Berlin tournament 2020? तो आंसर है एसो एल्बिन। जो एसो एल्बिन है इन्होंने वहाँ पे गोल्ड जीता है बर्लिन टूर्नामेंट में, और जो बर्लिन है वो कैपिटल है किस कंट्री की? जर्मनी की। तो जर्मनी की कैपिटल है बर्लिन, और बर्लिन टूर्नामेंट 2020 जो है उसमें साइकिलिंग इवेंट में जो इंडियन साइकिलिस्ट एसो एल्बिन है उन्होंने गोल्ड जीता है। So moving on to next question, recently two Indian coast guard ships had been commission, they were, उनका नाम है एनी, एक का नाम एनी बेसेंट रखा गया और दूसरे का अमृत कौर, और ये दोनों ही विमेन जो हैं इनका हमारी फ्रीडम स्ट्रगल में रोल है। जो एनी बेसेंट है उनका नाम होम रूल मूवमेंट के, के साथ लिया जाता है, उन्होंने तिलक के साथ मिलके लॉन्च किया था। और जो अमृत कौर हैं वो इंडिपेंडेंट इंडिया की फर्स्ट हेल्थ मिनिस्टर थी।
बाकी उन्होंने भी salt satyagraha, quit India movement, इन सब में पार्टिसिपेट किया था। वो पंजाब, कपूरथला पंजाब से थी। और जो इम्पोर्टेंट फैक्ट उनसे रिलेटेड है वो ये है कि इंडिपेंडेंट इंडिया की वो पहली हेल्थ मिनिस्टर थी। So moving on to next question, एक वॉल्केनो है जिसका नाम है ताल, वो न्यूज़ में था इरप्शन के लिए, वो कौन सी कंट्री में है? तो वो फिलीपींस में है। जिस ईयर कोई वॉल्केनो जैसे इरप्शन में होता है, न्यूज़ में होता है, साइक्लोन होता है, तो वो करंट अफेयर की क्वेश्चंस का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। जो फिलीपींस है उसकी कैपिटल है मनीला। मैं कुछ कुछ कंट्रीज़ की कैपिटल आपको साथ साथ बताती रहती हूँ क्योंकि एज सच अगर आप याद करने जाओगे तो आप नहीं याद कर सकते, लेकिन अगर इवेंट के साथ रिलेट करके याद करोगे तो आपको याद रह जाएगा। और आ, ये जो फिलीपींस है ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर पे पे लाई करता है। इसके इस बेल्ट पे जितनी भी कंट्रीज़ हैं उन सब में वॉल्केनोज और अर्थक्वेक जो हैं वो बहुत कॉमन इवेंट होती है। So moving on to next question, forum of election management bodies of South Asia के जो चेयरमैन हैं वो कौन है? तो उसके चेयरमैन हैं सुनील अरोड़ा। और जो सुनील अरोड़ा हैं, सॉरी, जो सुनील अरोड़ा हैं वो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी हैं। हमारे यहाँ एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में और दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। तो ये हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं एट प्रेजेंट, ठीक है। और ये चेयरमैन है इस समय इस बॉडी के, जिस बॉडी को कि सार्क नेशंस ने फॉर्म किया है, जिसको कि हम आने वाली क्लासेस में और अच्छे से डिस्कस करेंगे। So moving on to next question, Akhaura land port जो है वो कहाँ है? तो वो बांग्लादेश में है। ये इस साल काफ़ी बार न्यूज़ में आया है, जिसको हम आगे current affairs में पढ़ते रहेंगे। लेकिन जो लैंड पोर्ट है इसमें इंडिया और बांग्लादेश ने एग्रीमेंट साइन किया है कि वो 50.58 किलोमीटर रोड बनाएंगे आशुगंज रिवर और अखूरा पोर्ट के बीच में, ताकि कनेक्टिविटी बहुत अच्छे से बन पाए इंडिया और बांग्लादेश के बीच में। So moving on to next question, the third Khelo India youth games 2020 कहाँ हुई हैं? तो इस साल ये जो गेम्स हैं ये गुवाहाटी में हुई हैं, असम। तो ये गुवाहाटी में इवेंट हुआ है। और ये आ, मैं आपको पहली क्लास में भी बता चुकी हूँ कि इस बार इसके ऊपर काफ़ी सारे क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड हैं। और ये जो इवेंट है खेल आ, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2018 में लॉन्च हुआ था और जो फर्स्ट था वो न्यू दिल्ली में हुआ था। और मैं आपको ये भी बता चुकी हूँ इसमें टॉप किसने किया है, महाराष्ट्र ने। So moving on to next question, what is the rank of India in 2019 democracy index global ranking? तो इंडिया का रैंक फिफ्टी फर्स्ट है। इसको लॉन्च करता है द इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट जो कि यूके में बेस्ड है। और इस इस रैंकिंग में टॉप किसने किया है?
नॉर्वे ने किया है, उसके बाद आइसलैंड और उसके बाद स्वीडन। लेकिन आपको दो ही चीज़ें याद रखनी है, उसमें टॉप किसने किया है और हमारा इंडिया का रैंक कितना है, fifty first. Moving on to next question, मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना किस स्टेट ने लॉन्च की है? मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च की है। और ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि इस सबसे पहले इसके अंदर खेत में काम करते हुए किसी भी व्यक्ति की अगर डेथ हो जाती है तो उस तो उसको उसकी फैमिली को फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगी फाइव लाख रुपीज़ की। और ये पहली बार ऐसा हुआ है कि जो बटाईदार होते हैं, लाइक जो किसी और की लैंड पे काम कर रहे होते हैं, वो लोग भी इसमें कवर किए गए हैं और इसमें 18 इयर्स से लेके 70 इयर्स की एज ग्रुप के लोगों को कवर किया गया है। So moving on to next question, the new capital of Andhra Pradesh will be, तो इसका आंसर ये तीनों हैं। मे बी आप लोग शॉक्ड हैं, लेकिन कर्नूल, कर्नूल, विशाखापट्टनम और अमरावती, इन तीनों का नाम है। जो विशाखापट्टनम है वो एग्जीक्यूटिव कैपिटल होगी, जो अमरावती है वो लेजिस्लेटिव कैपिटल होगी, जो कर्नूल है वो जुडिशियल कैपिटल होगी। तो ये तीनों होंगी। और विशाखापट्टनम जो है, जैसे सोब्रिक्यूट्स होते हैं, किसी जगह के साथ कोई चीज़ जुड़ी होती है तो आपको वो भी याद रखना चाहिए। जैसे कि जो पोर्ट सिटी ऑफ विशाखापट्टनम है उसको सिटी ऑफ डेस्टिनी भी कहते हैं। तो ये विशाखापट्टनम का सोब्रिक्यूट है, सिटी ऑफ डेस्टिनी। और आंध्र प्रदेश की ये तीनों कैपिटल्स होंगी। Moving on to next question, इनमें से किसने मेंस सिंगल टाइटल को जीता इंडोनेशिया मास्टर्स 2020 में? Men's single title Anthony Sinisuka Ginting ने लिया है इन इंडोनेशिया मास्टर्स। जितने भी बड़े टूर्नामेंट्स होते हैं आपको उसमें मेन सिंगल, विमेन सिंगल्स और अगर डबल्स में कोई इंडियन पार्टिसिपेट करे तो वो current अफेयर का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बनता है। और इस टूर्नामेंट में थाईलैंड की रचनोक इंतानॉन जो है, रचनोक इंतातोन जो थाईलैंड की है, उन्होंने विमेंस टाइटल को जीता है। तो आपको इस नाम को भी याद रखना है, थाईलैंड की विमेन सिंगल टाइटल इन्होंने इंडोनेशिया में मास्टर्स, इंडोनेशिया मास्टर्स में विमेंस का सिंगल टाइटल लिया है और जो एंथनी सुनिस्का जिंतिंग है इन्होंने मेन सिंगल टाइटल लिया है। So moving on to next question, national informatics centre जो है वो कहाँ फॉर्म किया गया है, कहाँ सिचुएटेड है? तो वो बेंगलुरु में है, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है और बेंगलुरु में है। So moving on to next question, who among the following became the fastest Indian spinner? Fastest Indian spinner to claim 100 wickets in ODI in 2020? तो answer here is Kuldeep Yadav. Kuldeep Yadav जो हैं, he became the fastest Indian spinner to claim 100 wickets in ODI in 2020. और वो इस समय इंडिया के थर्ड फास्टेस्ट बॉलर भी हैं मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह के बाद। So moving on to next question, which of the following has been appointed as Queen's Counsel for the courts of England and Wales? तो जब भी ऐसी किसी पोजीशन पे कोई इंडियन होते हैं तो वो करंट अफेयर का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। तो इसका आंसर होगा हरीश साल्वे। और ये जो अपॉइंटमेंट होती हैं ये क्वीन खुद खुद अपॉइंट करती हैं उन पर्सन्स को जिनमें कोई पर्टिकुलर स्किल या एक्सपर्टाइज होता है लीगल फील्ड में। So moving on to next question, which of the following Indian cricketer was named captain of the International Cricket Council's ODI? The answer is Virat Kohli. तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के कैप्टन विराट कोहली को उन, उनको ये उनको नेम किया गया है। So moving on to next question, Kimia Alizadeh took to her Instagram to announce his defection. ये नाम इसलिए इंपॉर्टेंट है, इंस्टाग्राम पे उन्होंने उस कंट्री से अपना नाम हटाया, क्यों हटाया? और वो she is the Olympic medallist, वो कौन सी कंट्री की ओलंपिक मेडलिस्ट हैं? ये ईरान की हैं। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ईरान की पहली औरत हैं जिन्होंने ओलंपिक मेडल जीता। रियो ओलंपिक्स, रियो ओलंपिक्स जो हुए थे 2016 में, उसमें इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल, मेडल लिया था टाइक्वांडो में। और ये ईरान की फर्स्ट वीमेन है। ये आपको याद रखना है कि ये नाम ईरान के साथ कनेक्टेड है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में हाईलाइट हुआ था। So moving on to next question, ATP cup 2020 कहाँ हुआ? तो वो ऑस्ट्रेलिया में हुआ। इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है, एटीपी कप सबसे पहले कहाँ हुआ? ऑस्ट्रेलिया में हुआ। और इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि जो नोवाक जोकोविक हैं उन्होंने राफेल नडाल को हराया था इसमें। तो इसके जो विनर थे इस टूर्नामेंट के वो हैं नोवाक जोकोविक। ये प्लेयर इस साल बहुत सारी हाईलाइट्स में रहे हैं, हम आगे वाली करंट अफेयर की क्लासेस में उनके बारे में डिस्कस करेंगे कि क्यों। So next question, recently Chidananda Murthy passed away. तो वो आ, किस लैंग्वेज में जाने जाते थे, किस लैंग-, किस लैंग्वेज के महारथी थे? कन्नड़ा के। वो उसके स्कॉलर थे, एपिग्राफिस्ट थे और एक्टिविस्ट भी थे। और ये एक बहुत वेल नॉन पर्सनैलिटी थी, इसलिए ये करंट अफेयर का पार्ट है। So moving on to next, which of the following island country became the first to ban sun cream?
जो हम सनस्क्रीन यूज़ करते हैं लोशन, उसको बैन किया गया है पलाऊ में, इसलिए क्योंकि जो कोरल रीफ है उन्होंने देखा, उन्होंने, उन्होंने स्टडी में देखा कि वहाँ जो कोरल रीफ है वो डिप्लीट हो, उनकी ब्लीचिंग हो रही थी इसके चलते, इसलिए उन्होंने इसको बैन किया है। और ये पैसिफिक नेशंस, ये पैसिफिक नेशंस में आता है। और ऐसा नहीं कि यही फर्स्ट है, इससे पहले हवाई ने भी, जो हवाई आइलैंड्स हैं उन्होंने भी बैन किया था, लेकिन पैसिफिक नेशन ये पहला हुआ जिसने बैन किया है। So moving on to next question. Recently a 50 foot tall statue of Sardar Vallabhbhai Patel was unveiled in Ahmedabad. और ये रिपेलिका है जो पहले 182 मीटर का जो स्टैचू ऑफ यूनिटी वहाँ इस्टेब्लिश किया गया था, ये उसी का ही रिपेलिका है और यह अहमदाबाद में लगाया गया है। So moving on to next question, which of the following Indian states are the largest producer, producers of sugar in India? Answer is Uttar Pradesh and Maharashtra. ये, ये दोनों लीड कर रहे हैं, दोनों मिलके 66% शुगर की प्रोडक्शन करते हैं। और इसके बाद जो नाम आता है वो गुजरात और तमिलनाडु का आता है शुगर प्रोडक्शन में। और आपको पता होना चाहिए कि इंडिया जो है वो सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है शुगर का इन द वर्ल्ड, और जो फर्स्ट है वो ब्राज़ील है। तो इंडिया का सेकंड रैंक है। Next question, world breast feeding week जो है वो कब मनाया जाता है? वो अगस्त के फर्स्ट वीक में मनाया जाता है। और इसको, और इस, ये जो दिन है, इस दिन की जो घोषणा है वो जो डेक्लर, वो कब की गई, वो रिलेटेड है इनोसेंटी डिक्लेरेशन से, जो कि 1990 में ली गई, तब से ये दिन मनाया जाता है। So moving on to next question, जो वंदे भारत मिशन है वो कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने लॉन्च किया है। और इसका पर्पस क्या है कि जितने भी, अ, इंडियंस, अ, फॉरेन कंट्रीज़ में फंसे हुए थे कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन के चलते, उनको वापस अपनी कंट्री लाना। So moving on to next question, जो सीजन 13 है आईपीएल का वो कौन सी कंट्री में, अ, कौ-, यूएई की कौन सी सिटीज़ में खेला जाएगा? दुबई, शारजाह, अबू धाबी। तो आंसर है तीनों। इन तीनों सिटीज़ में वो मैच होगा और वो मैचेस स्टार्ट हो रहे हैं सितंबर 19 से नवंबर 10 तक। तो उसका फाइनल किस दिन होगा? नवंबर 10 को। So moving on to next question, Manoj Sinha was appointed lieutenant governor of, अगर आपने लास्ट क्लास अच्छे से की होगी तो हमने उसमें डिस्कस किया था जम्मू एंड कश्मीर। मैंने आपको बताया था कि ये उसके सेकंड हैं। वहाँ के जो फर्स्ट लेफ्टिनेंट गवर्नर थे वो जीसी मुर्मू थे। और आप जानते होंगे कि ये जो टेरिटरी, ये जो यूनियन टेरिटरी है ये थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2019 को फॉर्म की गई है। तो आपको फर्स्ट और सेकंड दोनों लेफ्टिनेंट गवर्नर्स का नाम याद रखना होगा।
So moving on to next question, the famous painting of Bharat Mata जो है वो किसने क्रिएट की है? तो वो अबिंद्रनाथ टैगोर ने क्रिएट की है। आपको लगता है क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस का है, लेकिन क्वेश्चन current affairs में इसलिए डिस्कस किया गया है क्योंकि 2020 में उनका वन फिफ्टियथ बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई है। वन फिफ्टियथ बर्थ एनिवर्सरी, तो ये लाइमलाइट में थे। तो उनकी ये जो भारत माता की पेंटिंग, ऐसे भी भारत माता वर्ड हम सुनते रहते हैं, लेकिन उसकी पहली जो इमेज थी ये इन्होंने बनाई थी 1905 में। और एक और जो पेंटिंग है जिनके साथ इनका बहुत ज़्यादा नाम जुड़ता है वो है अरेबियन नाइट्स। अरेबियन नाइट्स की पेंटिंग्स भी इन्होंने बनाई थी, तो आपको इन दोनों के ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है। So moving on to next question, which of the following has been appointed the comptroller and auditor general? तो वो है जीसी मुर्मू, जो कि पहले क्या थे, लेफ्टिनेंट गवर्नर थे जम्मू और कश्मीर के। और जो आ, हमारे जो सीएजी होते हैं उनको अपॉइंट कौन करता है? उनको अपॉइंट करते हैं प्रेसिडेंट, कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 148 के अंदर। तो आपको 148 आर्टिकल याद रखना है, प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं और न्यूली अपॉइंट हुए हैं। जितनी भी न्यूली अपॉइंटमेंट्स उस ईयर में हुई होती हैं वो सारी ही करंट अफेयर के क्वेश्चंस का एक बहुत क्रूशियल पार्ट फॉर्म होता है। Next question, recently Pakistan issued a new political map. Pakistan ने एक मैप शो किया, अभी भी आपने देखा होगा रिसेंटली जो एससीओ का इवेंट हुआ वहाँ भी उन्होंने पीछे इसकी पिक्टोरियल लगाया था। तो उन्होंने कौन से पार्ट को अपना हिस्सा बताया? तो उन्होंने इन चारों जगह को ही अपना हिस्सा बताया है, जूनागढ़, सरक्रीक और जम्मू और कश्मीर, जबकि ये सारे ही इंडिया का पार्ट है। और इसके बारे में डिटेल में जो बात है वो हम जनरल अवेयरनेस की क्लास में करेंगे। So moving on to next question. आज की जैसे हम हर करंट अफेयर की डिस्कशन के बाद कुछ और टेबुलर फॉर्म में कुछ इंपॉर्टेंट जो स्टैटिक जनरल अवेयरनेस होता है उसके साथ करंट को मैच करके कुछ चीज़ों को पढ़ते हैं। आप देखेंगे हर एग्जाम में पूछा जाता है कि जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनकी कैपिटल, करेंसी या इंडिया की कौन-कौन सी स्टेट के साथ उनका बॉर्डर लगा हुआ है। तो ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो हम लोग सबसे पहले बात करते हैं अफगानिस्तान की। अफगानिस्तान की कैपिटल काबुल है, वहाँ करेंसी जो है वो अफगानी है। और जो पीओके, जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, उसके वो जो है वो उसका बॉर्डर टच करता है अफगानिस्तान को। एज सच अगर हम बात करें तो ऐसे कोई बॉर्डर टच नहीं करता, लेकिन वो बॉर्डर टच करता है अफगानिस्तान को। और अफगानिस्तान जो है ये एक लैंडलॉक कंट्री है जो कि सब तरफ से देशों से घिरी हुई है। नेक्स्ट है बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल ढाका है और वहाँ की करेंसी टका है।
असम, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, वेस्ट बंगाल। तो इतनी स्टेट्स उसको टच करती हैं। तो ये बॉर्डर कितना क्रूशियल हो जाता है। नेक्स्ट कंट्री है भूटान। भूटान की कैपिटल है थिम्पू। नगलत्रम वहाँ का करेंसी है। वेस्ट बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल और असम, इन स्टेट्स को उसका बॉर्डर टच करता है। वेस्ट बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल और असम। अब बात करते हैं चाइना की, जिसके साथ हमारा ऑनगोइंग कॉन्फ्लिक्ट है। इसको हम और डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। इसकी कैप, कैपिटल बीजिंग है और युआन या रेनमिनबी जो है वो इसका करेंसी है। चाइना का बॉर्डर कहाँ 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 सटता है? एक तो यूटी ऑफ लद्दाख जो है वो न्यूज़ में है, फिर हिमाचल, फिर उत्तराखंड, फिर सिक्किम और फिर अरुणाचल। तो आपको ये याद रखना है कि कौन कौन सी स्टेट्स के साथ बॉर्डर टच करता है। पाकिस्तान की कैपिटल इस्लामाबाद, बहुत लोग इसको कराची मार्क कर देते हैं, इस्लामाबाद वहाँ की कैपिटल है। वहाँ रूपी करेंसी है, Pakistani rupee. Jammu and Kashmir, UT of Ladakh, Punjab, Rajasthan और गुजरात, हमारा इतना बॉर्डर पाकिस्तान के साथ हम शेयर करते हैं। दोनों यूटीज लद्दाख, इसमें कंफ्यूज नहीं होना कि लद्दाख की यूटी नहीं टच करती, ये दोनों ही यूटीज टच करती हैं, पंजाब, राजस्थान और गुजरात। नेक्स्ट नेपाल। नेपाल की कैपिटल है काठमांडू, वहाँ नेपालीज रुपीस चलता है। और बिहार, बिहार और नेपाल का बॉर्डर भी इस साल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा। बिहार, उत्तराखंड, यूपी, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, इन स्टेट्स को नेपाल का बॉर्डर टच करता है। तो बहुत बार क्वेश्चन ये भी होता है कि कितनी स्टेट्स का बॉर्डर टच करता है, तो आपको इन सारी चीज़ को ध्यान रखना है। आप मैप को सामने रख के इसको दोबारा दोबारा रिपीट करेंगे ताकि आप हमेशा इसको याद रख पाएँ। सो, अब म्यांमार की बात करते हैं। अब म्यांमार की बात करते हैं, नेपिदो वहाँ का कैपिटल है और कयात वहाँ की करेंसी है। अरुणाचल, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर, इन चारों नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स का बॉर्डर म्यांमार के साथ टच होता है। अब अगर हम मालदीव्स की बात करें, मालदीव्स और श्रीलंका जो हैं ये दोनों आइलैंड कंट्रीज हैं। मालदीव्स की कैपिटल मेल और वहाँ मालदीव रुफिया चलता है और हमारा वहाँ मैरीटाइम, मैरीटाइम बॉर्डर है जो कि फिक्स बॉर्डर है। ऐसा नहीं है कि अगर मैरी मैरीटाइम बॉर्डर होता है तो वो फिक्स नहीं होता है। श्रीलंका की जो कैपिटल है वो कोलंबो है और लेजिस्लेटिव कैपिटल जो वहाँ की है वो जयवर्धनेपुरा है और वहाँ की जो करेंसी है वो श्रीलंकन रूपी है। तो आप पहले ये देखें कि इन इन सारी कंट्रीज़ में रूपी कहाँ कहाँ है। श्रीलंका में है, नेपाल में है, पाकिस्तान में है, इंडिया में है और मालदीवियन रुपया है। और जो श्रीलंका है उसके साथ भी हम मैरीटाइम मैरीटाइम बॉर्डर शेयर करते हैं, लेकिन एक लैंड बॉर्डर भी है, मतलब एक लैंड बॉर्डर कह लीजिए कि लास्ट कनेक्टिंग पॉइंट है, वो है धनुषकोडी, तमिलनाडु में पंबन आइलैंड्स पे। Is the only land border between India and Sri Lanka. मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि आप लोगों को आज की क्लास वैल्यूएबल लगी होगी। If you people want to change anything or you want need need more inputs in this video, please let us know. आप कमेंट सेक्शन में जाएं, कमेंट करें। Your comments are highly valuable. Please do like, share and subscribe our channel. Thank you.